फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एकदम बढ़िया fruit cream. जी हाँ दोस्तों, जब भी आपके बच्चे ना आइसक्रीम या कुछ अच्छा खाने का बोले ना तो आप ये बना के ज़रूर खिलाइए गाइस। बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होती है भाई। और गर्मियों के मौसम में ना मन करता है कि बस ये खाते जाओ खाते जाओ, इतनी टेस्टी लगती है। एक बार बना ली ना तो हर बार आप इस तरीके से अपने बच्चों को भी बना के देंगे या फिर आपके घर आए गेस्ट आ जाएँगे ना तो आप उनको भी बना के खिलाएँगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाती एकदम yummy tasty fruit cream. So friends, सबसे पहले fruit cream बनाने के लिए यहाँ पे हमने आधा ग्लास ले लिया है दूध। और फ्रेंड्स, ये दूध बॉइल्ड है और ठंडा है, तो ठंडा करके ही हमने ये दूध लिया है। और एक कटोरी चीनी ले ली है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स भी ले लिए हैं और यहाँ पे हमने amul की फ्रेश क्रीम भी ले ली है। तो फ्रेंड्स, ये एक पैकेट ना ढाई सौ ग्राम का है, तो यहाँ पे हमने दो पैकेट ले लिया। और ये ना मार्केट में बहुत ही आसान से मिल जाती है, बहुत ही बढ़िया लगती है और टेस्टी भी है, बहुत ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है। तो यहाँ पे हमने मतलब ड्राई फ्रूट्स में ले लिए हैं किशमिश थोड़ी सी, थोड़े से बादाम ले लिए हैं, थोड़े से काजू ले लिए हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको साइड में कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, अब हम fruit cream बनाने वाले हैं, तो भाई फ्रूट्स तो चाहिए। तो यहाँ पे मैंने तीन अनार ले लिए हैं और यहाँ पे दो सेब हैं और दो केले हैं और थोड़े से ये अंगूर हैं। तो भाई अंगूर का सीज़न नहीं है, तो ये ना वैसे मिल गए थे, लेकिन ये अंगूर का सीज़न नहीं है, तो इसलिए ज़्यादा फ्रेश अंगूर नहीं मिले हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हमने ना इनको अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। अब हम ना इसकी कटिंग कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, जो सेब और केला होगा ना उसके हम छोटे-छोटे पीस करेंगे। और जो ये अंगूर है ना, तो इस अंगूर में ना बीज निकल रहा है, तो इसके हम एक अंगूर में दो पीस कर लेंगे कुछ इस तरीके से, ये देखिए। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इनका फाइनल लुक दिखा देती हूँ फ्रूट्स का। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने केला, अनार, सेब और यहाँ पे मैंने अंगूर भी कट कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं सेब और केला मैंने कितने छोटे-छोटे पीस करे हैं। आपको भी सेम प्रोसेस से करना है, बिल्कुल इस तरीके से कट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, फ्रूट्स हमारे अच्छे से कट चुके हैं। अब हम इसको साइड कर लेते हैं, कर लेते हैं दूसरी तैयारी। सो फ्रेंड, जैसे हमने काटे थे फ्रूट्स, वैसे ही हमने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। बस हमने किशमिश को कट नहीं करा है। यहाँ पे जो बादाम और काजू थे ना, उस बादाम के हमने मतलब बीच में से दो पीस करे हैं और जो काजू है ना उसके छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं। तो चलिए, ड्राई फ्रूट्स की भी अच्छे से कटिंग हो चुकी है, तो इसको भी हम साइड में कर लेते हैं। अब दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक मिक्सी जार ले लिया है और जो fruit cream थी ना, दोनों पैकेट हम इस मिक्सी जार में डाल देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो जैसे मैं आप कर रही हूँ ना, आपको सेम इस तरीके से कर लेना है। तो एक तो डल चुकी है आराम से। अब मैं दूसरा पैकेट भी ले लूँगी और दूसरे पैकेट को भी अच्छे से खोल के इसमें डाल दूँगी। ये देखिए, ये दूसरा भी पैकेट मैंने निकाल दिया है। और फ्रेंड्स, ये क्रीम से ना इतना टेस्ट आता है इसमें, बहुत ही बढ़िया बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमने यहाँ पे दूसरे पैकेट की भी डाल दी है, आप देख सकते हैं, ये देखिए। तो बिल्कुल भी इसमें हम वेस्ट नहीं करेंगे, सारी इसमें डाल देंगे। तो क्रीम हमने इसमें डाल दी है। तो अब जो हमने ग्लास वो दूध लिया था ना हमने, तो वो दूध हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है और चीनी पूरी एक कटोरी डाल के और इसको अच्छे से हम मिक्सी में चला लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, मिक्सी में हमने अच्छे से एकदम चला लिया है और मैं आपको स्पून से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया से ये एकदम गाढ़ी गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए परफेक्ट तरीके से बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको साइड में कर लेंगे और हम थोड़ा एक बड़ा बर्तन ले लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, मैंने थोड़ा बड़ा बर्तन यानी कि कटोरा टाइप में ले लिया है। अब जो हमने फेंटी थी ना, मतलब जो हमने मिक्सी में चलाई थी ना वो क्रीम, वो पूरी क्रीम इसमें हम डाल देंगे। तो ये सारी क्रीम हमने डाल दी है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमने ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे थे ना, तो यहाँ पे मैंने पहले केला और यहाँ पे मैंने अनार के दाने डाल दिए हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो हमने सेब लिया था, सेब और वो लिया था ना अंगूर, वो भी एक साथ ही डाल देंगे। ये देखिए, तो सारी चीज़ डाल देंगे, पहले फ्रूट्स डाल देंगे। ये देखिए, तो आराम आराम से करना है, कोई ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है। ये देखिए, तो अब इसको फ्रूट्स को हम इस क्रीम में अच्छे से मिला लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सारे फ्रूट्स अच्छे से मिल चुके हैं क्रीम में। तो यहाँ पे अब हम ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। अच्छा दोस्तों, आपके पास अगर ड्राई फ्रूट्स और भी अवेलेबल हो ना तो आप वो भी डाल सकते हैं, या फिर फ्रूट्स आपको जो भी पसंद हो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए गाइस, मैंने बहुत ही अच्छे से इसमें ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स अच्छे से मिला लिए हैं, कितनी परफेक्ट बनी है, आप देख सकते हैं। तो ये अभी ना गाढ़ी नहीं हुई है, ये गाढ़ी कब होगी, जब हम इसको फ्रिज में सेट करेंगे ना तब गाढ़ी होगी। तो अभी तो ये थोड़ी आपको पतली पतली लग रही होगी, तो डोंट वरी, बिल्कुल भी चिंता मत करिए, बहुत ही अच्छी बनेगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है। ये देखिए, मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, अच्छी लग रही है ना। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसमें तीन से चार घंटे के लिए ना फ्रिज में रख के सेट करेंगे, ताकि ये एकदम चिल्ड हो जाए। जो खाने में ना इतनी अच्छी लगती है कि आइसक्रीम फेल है इसके आगे, सच बता रहे हैं बहुत ही बढ़िया लगती है, बहुत ही टेस्ट लगती है। तो चलिए पहले मैं इसको तीन चार घंटे के लिए फ्रिज में सेट करके रख देते हैं और ये ना बहुत गाढ़ी भी हो जाएगी। तो चलिए इसके बाद हम चेक करेंगे तीन चार घंटे के बाद। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, तीन चार घंटे हो चुकी हैं और ये फ्रिज में ना बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है, कितनी प्यारी लग रही है देखने में। तो फ्रेंड्स, जितनी प्यारी है ना, बहुत ही टेस्टी है। मतलब मैं क्या बताऊँ कि मैंने तो दो तीन कटोरी तो खा ही ली थी, इतनी टेस्टी लग रही थी भाई मुझे तो, और भाई बहुत ही बढ़िया लगी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बच्चों बड़ों सबको पसंद आई। अगर आपके घर में अगर गेस्ट आते हैं ना तो आप इस तरीके से अपने गेस्ट को बना के खिलाएंगे ना, सच बता रहे हैं, आपके मतलब जो गेस्ट है ना फ़ैन हो जाएंगे आपके, इतनी टेस्टी है भैया। तो ज़रूर बनाइए अपने घर में और खाइए और सबको इंजॉय कराइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये fruit cream की recipe आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के भाई लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना और भाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारी fruit cream की रेसिपी आपको कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और इन्जॉय कर सकें। तो फ्रेंड्स फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. बड़े हो तो आशीर्वाद दें, ढेर सारा प्यार दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.